हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush और इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे थर्टी फर्स्ट अगस्त यानी आज की ग्रे मार्केट प्रीमियम के बारे में। तो देखिए, आज एक आईपीओ की लिस्टिंग होती है और एक और नया नाम निकल के आ जाता है, जो एक और नया आईपीओ है जिसका नाम है Jupiter life line hospitals. ये भी अपना नया आईपीओ लेकर दोस्तों जल्द आने वाले हैं। बाकी आईपीओ ओपन है जो है अभी Rishabh instruments का, आज अलॉटमेंट है VISHNU PRAKASH IPO का और डेफिनेटली Ratnaveer Precision भी ओपन जल्द होने वाला है। तो इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे, लेकिन एक और इंपॉर्टेंट बात क्या है कि कल एक बड़ा आईपीओ ओपन होता हुआ देखने को मिलेगा। कौन सा वो बड़ा आईपीओ है उसके बारे में दोस्तों इस वीडियो में चर्चा करेंगे, तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। उससे पहले दोस्तों अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो बात करेंगे Rishabh instruments IPO के बारे में। तो Rishabh instruments IPO का आज सेकेंड डे है और ये आईपीओ का लास्ट डे सितंबर फर्स्ट को होने वाला है। सो फोर फोर्टी वन रुपीज़ का दोस्तों प्राइस बैंड है Rishabh instruments का, यानी जो भी पैसा लगा रहे हैं एक बात का खास तौर पे ध्यान रखें कि फोर फोर्टी वन रुपीज़ आपको सिलेक्ट करना है अगर आप इस आईपीओ के अंदर अपनी एप्लीकेशन लगा रहे हैं। लॉट साइज दोस्तों थर्टी फोर शेयर्स का कुल मिलाकर है। ये जो टोटल इशू है वो four ninety point seven eight crore का है, जिसमें से बहुत छोटा सा पोर्शन फ्रेश इशू है जो ऑलमोस्ट सेवेंटी फाइव करोड़ का है और बाकी का ऑफर फॉर सेल है चार सौ पंद्रह पॉइंट सात आठ करोड़ का। ये आपको पता होना चाहिए। बाकी ये है कि जो अभी करंट सब्सक्रिप्शन निकल के आया है वो ओवरऑल ठीक है, मतलब बहुत ज़्यादा भी नहीं है, बहुत कम भी नहीं है। क्यू आई बी ने ज़रूर पैसा नहीं लगाया, बट कोई बड़ी बात नहीं है, क्यू आई बी आखिरी दिन लगाते हैं, ये सबको पता है। एच एन आईज ने कुल मिला के two point five six time दोस्तों इस इशू को भर दिया है, जो ऑलमोस्ट one eighty eight point three zero crore होता है। बिग एच एन आईज ने ऑलमोस्ट टू पॉइंट, उसमें से टू पॉइंट फाइव सिक्स में से बिग एच एन आईज का पोर्शन टू पॉइंट टू जीरो और स्मॉल एच एन आई का three point two seven. Retail category दो गुना दोस्तों बढ़ चुकी है, यानी थ्री फिफ्टी फोर करोड़ रुपए टोटल एप्लीकेशन रिसीव हो गई है और कुल मिलाकर ये इशू one point five eight time यानी फुली सब्सक्राइब ओवरऑल ये हो चुका है। इस आईपीओ के अंदर पूरा मतलब पूरा आईपीओ भर चुका है, इसमें कोई डाउट नहीं है। और यहाँ पर पैसा जो है वो बेसिकली हर एक कैटेगरी की तरफ से निकल कर आ रहा है एक्सेप्ट क्यू आई बीज, जो आखिरी दिन डेफिनेटली पैसा लगा ही देंगे। बट ये बात ज़रूर है कि इस आईपीओ के अंदर आपको उतना एप्लीकेशन आता हुआ देखने को नहीं मिल रहा है जितना लास्ट कुछ रिसेंट आईपीओज में आया था। रीज़न सिंपल है कि वो ये आईपीओ उतना ज़्यादा लिस्टिंग गेन नहीं दे पाएगा जितना उन आईपीओज ने दिया है। फॉर एग्जाम्पल जैसे आज Aeroflex की लिस्टिंग एक बहुत ही बढ़िया हुई, तो ये बात सिंपल है कि जो देखिए आईपीओ के अंदर जितनी लिस्टिंग गेन होंगे उतना अट्रैक्शन हम कह सकते हैं उस आईपीओ के अंदर आने वाला है। Ratnaveer Precision इंजीनियरिंग जो अगला मेन बोर्ड आईपीओ है जो ओपन होने वाला है from fourth September to six September के बीच में, नाइन्टी एट रुपीज़ का इसका प्राइस बैंड है, वन फिफ्टी शेयर्स कुल मिलाकर आपको मिलने वाले हैं। अगेन ये इशू भी दोस्तों बहुत छोटा है, जैसे अभी Pyramid technoplast आया था उसी टाइप का ये भी कंपनी है जो टी कैटेगरी में आपको फॉल करती हुई देखने को मिलेगी। इसका मतलब ये है कि जब बाजार में लिस्ट होगा आईपीओ तो इसकी जो सर्किट लिमिट रहेगी वो सिर्फ पाँच परसेंट की रहेगी कुछ दिनों के लिए, बाद में सर्किट लिमिट रिवाइज हो जाती है। लेकिन ये भी उसी में लिस्ट होगा because issue का साइज़ काफ़ी छोटा है, एक सौ पैंसठ करोड़ का इशू है, उसमें से एक सौ पैंतीस करोड़ का फ्रेश इशू है और बाकी का twenty nine point seven nine crore का ऑफर फॉर सेल है। इसकी लिस्टिंग भी बी एस सी यानी दोनों पर होगी। इसमें जो रिजर्वेशन है वो fifty percent is for Q I B, H N I के लिए fifteen percent and retail category के लिए थर्टी फाइव परसेंट जो ओवरऑल रिजर्वेशन है वो बेसिकली रखा गया है। अगला दोस्तों जो आईपीओ ओपन होने वाला है उसका नाम है Jupiter life line hospitals. तो देखिए नाम से पता चल जाता है कि हॉस्पिटल है। बेसिकली ये कंपनी मल्टी स्पेशलिटी टर्शरी और क्वांटेनरी हेल्थ केयर प्रोवाइडर है मुंबई मेट्रोपॉलिटन एरिया के अंदर, यानी एमएमआर में, और company western region of India के अंदर भी पाई जाती है। तो Jupiter life line hospitals basically MMR में ज़्यादा काम करता है, यानी मुंबई मेट्रोपॉलिटन एरिया के अंदर ज़्यादा आपको काम करता हुआ देखने को मिलता है। तो इनका आईपीओ जल्द ओपन होने वाला है। इशू का साइज़ ठीक ठाक रहेगा, मतलब ऐसा नहीं कि छोटा मोटा आईपीओ है, क्योंकि जो फ्रेश इशू है वही ऑलमोस्ट 542 करोड़ का है और उसके बाद ऑफर फॉर सेल भी आएगा। बाकी इस आईपीओ की दोस्तों लिस्टिंग बीएसई एनएसई दोनों पर होगी होगी। प्राइस में जरूर निकल के नहीं आया, लेकिन कंपनी ने दोस्तों 19 अगस्त को, 19 अगस्त को हाल ही में प्राइवेट प्लेसमेंट किया था, और प्राइवेट प्लेसमेंट किया था at a price of rupees seven thirty five. तो क्योंकि 19 अगस्त बहुत पास ही है, तो मान के चलिए सात सौ पैंतीस रुपये के आसपास इसका प्राइस बैंड आना चाहिए। 735 भी आ सकता है, इसमें कोई डाउट नहीं है, बट 735 के आसपास ही आना चाहिए। अगर हज़ार रुपये के आसपास या फिर उससे ज़्यादा लिया है, या फिर मान लीजिए नौ सौ रुपये में लिया है, तो इसका मतलब ये कि वैल्यूएशंस फिर बहुत महंगे हो जाएंगे, because जो प्राइवेट प्लेसमेंट कंपनी ने एक महीने पहले भी नहीं हुआ है, मतलब दिन क्या बताए, अभी थर्टी फर्स्ट चल रहा है और 19 अगस्त को इन्होंने प्राइवेट प्लेसमेंट किया है, तो पता है कि 11 दिन के अंदर वैल्यूएशंस तो कोई ऊपर जा नहीं सकते। तो सेवन थर्टी फाइव रुपीज़ के आसपास आने का इसका प्राइस बैंड बहुत ज़्यादा मान के चलिए पक्का ही है, इसके आसपास ही प्राइस बैंड निकल कर आएगा। अब यही देखना है कि इसकी लिस्टिंग किस तरह की होती है। कंपनी के बारे में जब सारी डिटेल्स निकल के आएगी तो डेफिनेटली एक सेपरेट सा वीडियो आएगा। एक दोस्तों ऐसे में आईपीओ जिसको लेकर चर्चा काफ़ी ज़्यादा तेज़ है वो है Basilic fly studio, एक वीएफएक्स कंपनी है जिसके हेडक्वार्टर्स चेन्नई में आपको देखने को मिलेंगे। सो ये अपना आईपीओ लेकर आने वाले हैं। अगेन एसएमई मतलब होता है स्मॉल एंड मीडियम इंटरप्राइजेस, जिनकी मार्केट वैल्यूएशन ज़्यादा नहीं होती है। सो ये अपना इशू लेकर आए हैं। अब एक सितंबर से पाँच सितंबर के बीच में ओपन होगा, यानी कल से ये इशू ओपन होने वाला है, फिफ्थ सितंबर तक ओपन रहेगा। सेकंड थर्ड को तो मार्केट बंद है, then fourth और फिफ्थ तीन दिन कुल मिलाकर इस तरीके से हैं। बाकी नाइन्टी सेवन रुपीज़ का इसका प्राइस बैंड है, बारह सौ शेयर आपको एक लॉट में मिलेंगे। Sixty six point three five crore का दोस्तों ये इशू है, जिसमें से sixty point five three crore का फ्रेश इशू है और बाकी का ऑफर फॉर सेल है फाइव पॉइंट एट टू करोड़ का। इसकी लिस्टिंग एनएसई एसएमई पे होगी, याद रखिएगा सिर्फ एनएसई पे लिस्ट होगा ये, क्योंकि एनएसई पे लिस्ट होगा इसीलिए अभी से जो ग्रे मार्केट है वो तो अभी आपको बताऊंगा कितनी चल रही है, मतलब अनबिलीवेबल मैं कह सकता हूँ। मुझे याद नहीं आता है रिसेंट में ऐसा कौन सा S M E I P O था जो इतना ऊपर लिस्ट पहले से पता चल रहा था कि ग्रे मार्केट में कितने ऊपर लिस्ट हो सकता है, तो वो बात करेंगे। बाकी हाँ, अगर कंपनी के फाइनेंशियल्स के ऊपर मैं बात करता हूँ तो कंपनी के फाइनेंशियल्स में अलग सी आपको बढ़त देखने को मिली है, मतलब आप खुद नोटिस कर सकते हैं ये सारे फिगर लैक्स में है, तो मैं आपको करोड़ में कन्वर्ट करके बता देता हूँ। तो कंपनी ने दोस्तों फिफ्टीन करोड़ सेवेंटी वन लाख का एसेट्स पेश करी थी इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस के अंदर, वो एसेट्स बढ़ के फिफ्टी थ्री करोड़ हो जाती है एक साल के अंदर। यानी जो कंपनी का दोस्तों रेवेन्यू है उस पर आप खुद नजर डालिएगा, पच्चीस करोड़ का रेवेन्यू कंपनी जनरेट करती है दो हज़ार बाईस के अंदर और अठहत्तर करोड़ का रेवेन्यू बढ़ के हो जाता है तेईस के अंदर। तो कंपनी के रेवेन्यू में सडन बड़ा जंप है। कंपनी का मुनाफा जो 90 लाख का था वो 27 करोड़ तक पहुंच जाता है अगले साल।
कंपनी के ऊपर बोरिंग भी अगर देखा जाए तो बहुत खास नहीं है, मतलब पहले चार करोड़ तेरह लाख की थी जो बढ़ के चार करोड़ सत्ताईस लाख की है। बट क्योंकि दोस्तों कंपनी के जो की इंडिकेटर्स है, return on equity, return capital employed, वो काफ़ी ज़्यादा ऊपर है। मतलब 155% का कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी है, 104% का कंपनी का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है, डेट टू इक्विटी रेशियो भी फेवरेबल है, return on net worth company का और फेवरेबल है। तो मतलब ये आप खुद नोटिस कर सकते हैं कि कंपनी का ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद जो कंपनी का पैसा आएगा उससे कंपनी एक स्टूडियो फैसिलिटी हैदराबाद के अंदर डालने वाली है और एक्सपेंडिचर भी यूज़ करेगी, मतलब उसका पैसा उसमें कुछ एडिशनल इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी यूज़ करने वाली है। बाकी कंपनी इन्वेस्टमेंट भी करेगी through equity in the subsidiaries and expansion of work space by acquiring new office space located in London. तो इस तरीके का बेसिकली का कंपनी का काम है और डेफिनेटली ये कंपनी जो है वो बढ़िया रिवॉर्ड दे सकती है ऐसा लगता है। अब ग्रे मार्केट पे चर्चा कर लेते हैं तो ग्रे मार्केट में थर्टी फाइव रुपीज़ चल रही है current grey market Ratnaveer precision की, यानी ऑलमोस्ट पैंतीस परसेंट ग्रे मार्केट में अच्छा उछाल देखने को मिला है, थर्टी एट रुपीज़ तक चली गई थी। पर प्रमारा प्रमोशंस दोस्तों एक नया S M E I P O है जो ओपन होने वाला है, सिक्सटी थ्री रुपीज़ का प्राइस बैंड है, कोई खास ग्रे मार्केट नहीं है बट ये भी कल से ओपन होगा। Basilic fly studio grey market आप खुद नोटिस कर सकते हैं 185% के प्रीमियम पे करंट ग्रे मार्केट इसकी चल रही है, जो अपने आप में क्या बोलूँ मैं, मतलब बहुत ज़्यादा शानदार है। तो इस प्रकार का ग्रे मार्केट चल रहा है, आप देखते हैं कितने ऊपर ये लिस्ट होता है। वैसे तो कल से ओपन होगा और अनडाउटेडली ये इशू ऐसा हो सकता है जिसके अंदर कम से कम छः सात हज़ार करोड़ की एप्लीकेशन रिसीव हो जाए, तो अलॉटमेंट मिलना it's quite not quite difficult, इतना ज़्यादा डिफिकल्ट है कि पूछो ही मत, बट ठीक है, अपना काम में लगाना आप लगा दीजिएगा। अगला है सरोजा फार्मा इंडस्ट्रीज, एक S M E I P O जो दोस्तों ओपन हुआ है आज से। करंट सब्सक्रिप्शन कुछ खास नहीं है, कोई ग्रे मार्केट नहीं है, तो देखते हैं कितना पैसा निकल के आता है। Rishabh instruments ग्रे मार्केट में गिरावट देखने को मिली है, सिक्सटी सिक्स रुपीज़ तक पहुंच गई है, यानी करंट प्रीमियम पंद्रह परसेंट का है। रीजन सिंपल है कि सब्सक्रिप्शन भी खास निकल के नहीं आ रहा है, बट स्टिल पंद्रह परसेंट के आसपास का लिस्टिंग एस्टिमेट दिखाया जा रहा है। C P S N S E S M E जो इसका आज आखिरी दिन है, ऑलमोस्ट 170 टाइम सब्सक्राइब हो चुका है, अच्छा सब्सक्रिप्शन रिसीव ओवरऑल कर लिया है इस I P O ने और ऑलमोस्ट दोस्तों 37-38% के लिस्टिंग की पॉसिबिलिटी नज़र आती है। तो देखते हैं कितने पर ये लिस्ट हो पाता है। मोनोफार्मा किया, मोनोफार्मा का आईपीओ है जो बंद हो चुका है और सब्सक्रिप्शन करीबन तेरह गुना निकल के आया है, तीन रुपये के करंट ग्रे मार्केट है। फोर्थ सितंबर को इस आईपीओ का अलॉटमेंट है। सर्च फैशंस कल अलॉटमेंट आने वाला है, एक रुपये के आसपास की ग्रे मार्केट है, कुछ खास ग्रे मार्केट नहीं है। VISHNU PRAKASH IPO का दोस्तों आज अलॉटमेंट है, अलॉटमेंट पे एक सेपरेट सा वीडियो आज आ जाएगा जिसमें हम बात करेंगे किस तरह से चेक करना है, तो उसकी कोई चिंता ना करें। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था, होपफुली आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा, अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से पहली बार जुड़ो सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends watching this video.